C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा 5 की पाट्टे पुस्तक हमारे आसपास का सत्रवा पाट फांदली दीवार प्रिष्ट संख्या 154 ये है इंडियन एक्स्प्रेस 2007 में छपी एक रिपोर्ट चमकते सितारे अफसाना मनसूरी हैं तो सिर्फ तेरा वर्ष की पर वो अभी से दीवार फांद चुकी है वह दीवार जो उसकी जुग्गी और बास्केट बॉल कोट के बीच है समाज दुआरा खड़ी की गई दीवार उस लड़की के सामने जो अपने परिवार को चलाने के लिए बरतन मांचती है लिंग भेद की दीवार भी जो उसकी मा ने उसके सामने खड़ी की थी आज अफसाना खुद एक बुलंद मजबूत दीवार हैं मुंबई की नागपाड़ा बास्केट बॉल एसोसियेशन की आज वह प्रेड़ना हैं पांच अन्य लड़कियों के लिए जो रोज मर्रा की जिंदगी को छोड़ कर पहुँची हैं बास्केट बॉल कोट में आज अफसाना एक सितारा हैं एक उभरती टीम का इस टीम ने मुंबई के कई क्लबों की टीमों को अचरज में डाल दिया है सिर्फ अपनी हिम्मत और थोड़ी सी मदद के सहारे यह टीम पहुँची जिलास्तर टूर्नामेंट के सेमी फाइनल में ये थी इंडियन एक्सप्रेस 2007 की एक रिपोर्ट एक मुलाकात हमने अफसाना और उसकी नागपाड़ा बास्केट बॉल टीम के बारे में अख़बार में पढ़ा तब सोचा कि क्यों ना हम इस टीम की लड़कियों से मिले और तुम सभी से इनकी पहचान कराए हम मुंबई के छत्रपती शिवाजी टर्मिनल रिल्वेस शेशन पर उतर कर चल पड़े नागपाड़ा की तरफ स्टेशन से पैदल चलो तो नागपाड़ा लगबग 20 मिनट की दूरी पर है हमने वहाँ अफसाना और नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसियेशन की लड़कियों से बातें की तुम भी सुनो उनसी हुई हमारी एक मुलाकात प्रिष्ट 155 मिलो इस अनोखी टीम से अफसाना, जरीन, खुशनूर, आफरीन से ये लड़कियां पहले तो जरा चुपचाप थी जब शुरू हुई तो बस जरीन ने शुरू आत की मेरा घर हमारे इस ग्राउंड के बिल्कुल सामने है मेरा भाई भी यहां खेलता है मैं अपनी बालकनी में खड़े-खड़े लड़कों का खेल देखती रहती तब मैं सातवी में पड़ती थी जब लड़कों का मैच होता तो बहुत सारे लोग देखने आते जीतने वाली टीम को बहुत सराहा जाता खेलाडियों को सभी चीर्स करते और उनकी हिम्मत बढ़ाते यह सब देखकर मुझे लगता क्यों न मैं भी खेलूं क्या मुझे भी अपना हुनर सबके सामने दिखाने का मौका मिलेगा तब मैंने हमारे कोज को कुछ ड़ते हुए पूछा वे मेरे पापा के अच्छे दोस्त भी हैं उन्होंने कहा क्यों नहीं अगर तुम कुछ और लड़कियों को साथ में ले आओ तो हम तुम्हें भी सिखाएंगे फिर तुम्हारी भी टीम बनेगी पता करो क्या तुम्हारे घर के आसपास भी कोई खेलने की जगा है वहां कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं कौन-कौन खेलता है क्या वहां तुम्हारी उम्र के बच्चों को भी खेलने का मौका मिलता है वहां खेल के अलावा और क्या-क्या होता है प्रिष्ट 156 खुशनूर बोली शुरू में मम्मी पापा ने मुझे मना कर दिया जब मैंने थोड़ी जिद की तो वे मान गए अफसाना ने कहा मेरी अम्मी बिल्डिंग के घरों में काम करती हैं और हम बच्चों को स्कूल भेजती हैं मैं भी उनकी मदद करती हूँ मेरी इस बात को सुनकर अम्मी गुस्सा हो गई और कहने लगी लड़किया थोड़े ही बास्केट बॉल खेलती हैं काम करो स्कूल जाओ ठीक से पढ़ो ग्राउंड पर खेलने की कोई जरूरत नहीं है मेरी सहेलियों ने मनाया और कोच सर ने समझाया तो अम्मी मान गई आफरिन बोली हाँ हम लड़किया हैं इसलिए हमें मना किया जाता है मेरी दादी बहुत गुस्सा करती हैं लेकिन हम तीनों बहने फिर भी यहां खेलने आती हैं दादी आज भी हमें डाटती हैं हमारे कोच सर को भी दादी का कहना है खेलने के लिए ठीक सामान चाहिए ताकत के लिए दूद पीना पड़ेगा इतने पैसे कहां से आएंगे मगर डैडी हमारी बात समझते हैं खेलने के पैतरे भी सिखाते हैं मेरे डैडी भी अपने बचपन में इसी ग्राउंड में खेला करते थे उनके पास ना खेलने के जूते थे ना कोई खास कपड़े वे प्लास्चिक की बॉल से प्रैक्टिस करते थे डैडी बताते हैं कि जब बच्चु खान ने उन्हें देखा तो सोचा यह लड़का कितना अच्छा खेलता है इसे ठीक से सीखना चाहिए उन्होंने मेरे डैडी को खेल के कपड़े और जूते दिये मेरे डैडी बहुत अच्छे खिलाडी बन सकते थे पर घर की जिम्मेदारी के कारण उन्हें यह सब छोड़कर काम बढ़ जाना पड़ा इसलिए वे चाहते हैं कि हम बच्चे खेलें अच्छे खिलाडी बने बताओ क्या तुम्हारे घर में किसी ने तुम्हें कुछ खेल खेलने से रोका है कौन-कौन से खेल किसने रोका क्यों फिर तुमने क्या किया क्या किसी ने तुम्हारी मदद की खेलने के लिए प्रोच साहित किया हमने कहा अपनी टीम के बारे में बताओ एक लड़की बोली शुरुवात में हमें थोड़ा अजीब लगता था यहाँ पर लड़कियों की यह पहली टीम है न? जब हम यहाँ प्रैक्टिस करते थे तो कुछ लोग देखने आते उन्हें लगता लड़कियां कैसे बास्केट बॉल खेल रही है मगर अब कोई इतने अचरज से नहीं देखता अब सब मानने लगे हैं कि हम भी अच्छा खेल सकती है अफसाना बोली जब हमने खेलना शुरू किया तब मैं 11 साल की थी तब हमें मैच के लिए किसी और जगह जाना भी मना था अब दो साल बीट गए अब हम और जगह भी मैच खेलने जाते हैं मगर यह हुआ हमारी मिहनत से और कोच सर के सिखाने से दूसरी लड़की बोली हाँ बहुत मिहनत करते हैं हम हमारे सर बहुत सकते हैं हमें साथ मिलकर पहले दोड लगाते हैं, फिर कसरत करते हैं सर हमें अच्छा खेलना सिखाते हैं, बॉल को कैसे अपने पास टिकाय रखना है, दूसरी टीम के खिलाडियों को छकाना है, बास्केट बॉल में बॉल कैसे डालना है, एक दूसरे को बॉल कैसे कैसे देना चाहिए, दॉल लगाना, गोल करना, इन सब की प्रैक्टिस करवाते हैं, आफरिन बोली, सर कहते हैं, तुम यह सोच कर मत खेलो कि तुम लड़कियां हो, एक खिलाडी की तरह खेलो, अगर कभी छोटी मोटी चोट लगे तो भी खेलते रहो, हम एक दूसरे को सहारा देते हैं, कह देते हैं, चलुठ कुछ नहीं हुआ, अब हमारा खेल भी लड़कों की टीम की तरह हो रहा है, प्रिष्ट 158, एक लड़की बोली, हम लड़कों की टीम के साथ भी खेलते हैं, तब हम चाहते हैं, कि लड़के भी हमें खिलाडियों की नजर से देखें, हम लड़कियां हैं, इसलिए हमें कोई छूट ना मिले, कभी कभी लड़के हम तुम्हारे खेल की नकल करते हैं, तब हमें गुस्सा आता है, पर हम उसे एक चैलेंज की तरह लेकर अपनी गलतियां सुधारते हैं, अगर लड़के चीटिंग करते हैं, तो हम उन्हें डाट भी देते हैं, चर्चा करो, क्या तुम्हारे इलाके या स्कूल में लड़के और लड़कियां अलग अलग तरह के खेल खेलते हैं, अगर हां, तो लड़की क्या खेलते हैं और लड़कियां क्या खेलती हैं, तुम क्या सोचते हो, कि लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कोई अंतर होता है, तुम्हें क्या लगता है, लड़के लड़क के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं। हमने कहा अपनी टीम के बारे में बताओ। एक लड़की बोली हमारी टीम बहुत खास है। हमारी टीम में एक्ता है। जगड़ा हो जाए तो जल्दी ही सुल जाहलेते हैं। जल्दी ही भूल भी जाते हैं साथ में मिलकर रहना हमने यहां सीखा हमारी टीम में से कुछ लड़कियों को मुंबई शहर की तरफ से खेलने का मौका मिला यह मैच शोलापुर में हुआ था जरीन बोली जब हम मैच खेलने शोलापुर गए तो उस टीम की बाकी लड़कियां अलग-अलग जगहों से आई थी वे हमसे ठीक से बात भी नहीं करती थी हमसे जूनियर की तरह बरताव करती थी हमें बराबर खेलने का मौका भी नहीं देती थी हमें बहुत बुरा लगता था उस टीम में आपसी सहयोग बिलकुल भी नहीं था मैच के दौरान जब मैंने बॉल को टीम की एक लड़की की तरफ फेका तो वे ठीक से पकड़ नहीं पाई फिर मुझे ही डाटने लगी कि मेरी ही गलती है ऐसी ही गलत फहमी में हम वे मैच हार गए मगर हमारी अपनी टीम में ऐसा नहीं होता है हम एक दूसरे की गलती संभाल लेते हैं अगर खेल में दूसरे की गलती के कारण गोल ना बना पाएं तो भी हम चिड़ते नहीं हैं सोचते हैं कोई बात नहीं अगली बार जरूर अच्छा करेंगे एक दूसरे को संभाल लेना ही असली टीम है क्योंकि हम एक टीम के खिलाडी हैं आफरीन बोली शोलापुर में खेलने के बाद हमें अपनी टीम की खासियत समझ में आई हमें पता चला कि हमारा आपसी सहयोग कितना अच्छा है हम एक दूसरे को समझ लेते हैं संभाल भी लेते हैं हर एक खिलाडी कितना भी अच्छा हो अगर टीम ठीक से साथ मिलकर ना खेले तो हम हार भी सकते हैं टीम के लिए हर खिलाडी की ताकत और कमजोरी को समझना जरूरी है लिखो, क्या तुमने या तुम्हारे किसी दोस्त ने कभी अपने स्कूल, क्लास या मोहले की टीम में खेला है? किस के साथ? कौन सा खेल? टीम के लिए खेलना या अपने लिए खेलने में क्या अंतर है? क्यों? तुम्हारी टीम अफसाना के शोलापुर वाली टीम जैसी है या नागपाडा की टीम जैसी? क्यों? टीम में रहते हुए भी टीम के लिए खेलना या सिर्फ अपने लिए खेलने में से तुम्हीं क्या अच्छा लगता है? क्यों? प्रिष्ट एक सौसाठ हमने कहा यहां तक पहुँचे हो अब आगे क्या? अफसाना बोली जब से हम अच्छा खेल रहे हैं तब से हमें कई जगा जाने के मौके मिल रहे हैं हम अपने राज्ये और शेहर के लिए खेले हैं हमें उमीद है कि कड़ी मेनत करके हम अपने देश के लिए भी खेलेंगे हाँ, फिर क्रिकेट खेलाडियों की तरह हमें भी सब जानेंगे हम सब चाहते हैं कि हम अच्छा खेलें अपने इलाके और आगे चलकर अपने देश का नाम आगे बढ़ाएं भारत की लड़कियां गोल्ड मेडल जीते हैं यह करके देखाएं चर्चा करो अपनी स्कूल या इलाके की तरफ से तुमने किसी खेल या प्रतियोगिता में कभी हिस्सा लिया है तब तुम्हें कैसा लगा? क्या तुम खेलने के लिए दूसरी जगा गए थे? और दूसरे देशों के बीच कोई मैच देखे हैं? कौन से? प्रिष्ट 161 हम भारत के क्रिकेट खिलाडियों के बारे भी जानते हैं उन्हें चाहते हैं ऐसा क्यों होता है? क्या किसी और खेलके भारतिये खिलाडियों को भी ऐसे ही सब जानते हैं? और चाहते हैं, हाँ या नहीं, तुम्हें इसके बारे में क्या लगता है, जैसे भारत के फुटबॉल या कबड़ी टीम के खिलाडियों को तुम बहचानते हो, हमने पूछा, क्या कुछ और परेशानिया आई, खुशनूर बोली, सच में, देखो तो आज जो हम हैं, वे हमें आसानी से नहीं मिला, हम लड़कियों को बहुत मेनत करने पड़ी, घरवालों को समझाना पड़ा, कभी जगड़ा भी करना पड़ा, ये सब इसलिए, क्योंकि आज भी लड़कियों को कम खेलने देते हैं, पहले समय में, खेल कूद तो बहुत दूर की बात, कुछ लोग त तो लड़कियों को पढ़ाते तक भी नहीं थे, मेरी माँ चाहती थी कि वे भी कुछ खास कर सकें, पर उन्हें कोई मौका नहीं मिला, इसलिए मेरी माँ मुझे पढ़ाई के साथ सभी तरह के कामों में भाग लेने को कहती हैं, फिर वे चाहे खेल हों, तैरना हो, या फिर अफसाना बोली, वैसे आज भी हम सबको खेल खत्म होते ही घर पहुचना पड़ता है, लड़के तो खेल के बाद यहाँ वहाँ घूम कर बातें करके आराम से घर जाएं, तो भी किसी को फर्क नहीं पड़ता, मैं खुद स्कूल से घर आने के बाद अपनी ममी के साथ दो तीन घरों में साफ सफाई का काम करती हूँ, फिर पढ़ाई करती हूँ, इस सब के बाद ही खेलने जा पाती हूँ, अपनी घर में भी ममी की मदद करती हूँ, मेरे भाई को अगर चाहे चाहिए और वे खुद ब तो मा कहती हैं, तीन-तीन बहने हैं, फिर भी भाई को काम करना पड़ता है। एक लड़की बोली, अब जरीन की छोटे भाई को ही देखो, यह सिर्फ 5-6 साल का है, वह भी बोलता है, मम्मी, तुम दीदी को क्यों बेशती हो, दीदी अच्छी नहीं लगती ग्राउंड में खेलते हुए, अगर उससे पूछो कि तू खुद खेलेगा, तो बोलता है, हाँ मैं तो लड़का हूँ, खेलूंगा, अफसाना बोली, लेकिन सभी बच्चों के लिए खेलना अच्छा है, कितना फाइदा होता है खेलने से, यह हम अब समझे, मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत अच्छी खिलाड़ी बनूँ, ताकि सब लड़कियां और लड़के भी चाहें कि वे मेरे जैसे बनें, प्रिष्ट 162, चर्चा करो, लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनकी पसंद के कामों से रोका जाए, तो क्या होगा? अगर तुम्हीं किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए, तो तुम्हीं कैसा लगेगा? खेल के क्षेतर में तुमने किन-किन महिला खिलाडियों के बारे में सुना है? कौन-कौन और किस खेल में है? तुमने खेल के अलावा और किस क्षेतर में पहचान बनाने वाली महिलाओं के बारे में सुना है? तुम्हीं क्या लगता है कि पहचान बनाने वाली महिलाओं के पुरुष या लड़कों के नामों की अपेक्षा कम जाने जाते हैं। ऐसा क्यों? अगर सभी लड़कियों को खेल या ड्रामे का मौका ना दिया जाए तो ऐसी दुनिया तुम्ही कैसी लगेगी? ऐसा ही सभी लड़कों के साथ हो, तो तुम्ही कैसा लगेगा? क्या तुम किसी लड़की या महिला को जानते हो, जिसके जैसा तुम बनना चाहते हो? फिल्म एक्टर और मॉडल को छोड़कर कुछ और सोचो। आफरीन बोली, मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, कि जब तुम कुछ बनने का सपना देखते हो, तो उसे करने की पूरी कोशिश करो। खुशनूर कहती है, अगर यह लगता है कि हमें कुछ बनना है, तो इसके लिए पहले खुल कर कहना चाहिए, अपनी इच्छा बतानी चाहिए, अगर यह नहीं किया, तो बाद में पच्चतावा होगा। प्रिष्ट 163 हमने कहा, तुम्हारे बारे में अख़बार में आया, अब इस किताब में भी तुम्हारे बारे में चपेगा, यह सोच कर तुम्हें कैसा लगता है। आफरिन बोली, यह जानकर बहुत खुशी हुई, अजीब से खुशी, ऐसा लगता है कि हम और खेलें, अपने इलाके का देश का नाम आगे बढ़ाएं। सब लड़कियां बोली, हाँ, हमारे भी यही इच्छा है। कोच सर, इस टीम की शुरुआत करने वाले और उने खेल सिखाने वाले नूर खान ने बताया, इस इलाके में यह एक ही ग्राउंड है, खेलने के लिए। मुंबई की यह जगा बहुत ही भीड भाड़ वाली है, वही है हमारा छोटा सा मैदान, बच्चु खान प्लेग्राउंड। मुस्तफा खान नाम के एक आदमी हमारे हां रहते थे, उनसे सब बहुत डरते थे, मगर बच्चे उन्हें बेहत चाहते थे, इसलिए उन्हें सब बच्चु खान कहने लगे, तब इस जगह पर आज जैसा ग्राउंड नहीं था, यहीं मिट्टी के मैदान में वे बच्चों को खेल सिखाते, उन बच्चों में हम भी थे, बच्चु खान की लगन से ही हमारे यहां के कई लोग आज वी देशों की तीमों के साथ मैज खिलते हैं, हमने भी बच्चु खान की तरह अपने इलाके के बच्चों को तयार किया, आज हमारी टीम में कई अंतर राश्ट्रिय खिलाडी हैं, कुछ खिलाडीयों को अरजुन पुरुसकार भी मिला है, नूर खान ने बताया पिछले कुछ सालों से हमने यहां की लड़कियों की टीम भी तयार की है, हमारी लड़कियां महराश्टर के लिए भी खेलती हैं, सभी बहुत मीनत करती हैं, हमारे लड़के अगर यहां आकर यह सब एक टीम बनाते हैं, सोच कर लिखो, अख़वार की रिपोर्ट में लिखा था, अफसाना दीवार फांद चुकी है, लिंग भेद की दीवार भी जो इसकी माने खड़ी की है, सोच कर अपने शब्दों में लिखो कि वह कौन सी दीवार थी, लिंग क्या समझे, तुम क्या सोचते हो लड़के लड़कियों के खेलों में अंदर करना चाहिए कि नहीं, लिखो, अगर तुम अपनी टीम के लीडर बनोगे, तो अपनी टीम को तुम कैसे तयार करोगे, भांद ली दीवार, अभी आप सुन रहे थे, कक्षा 5 की पाठे पुस्त क्युक्त